Hey guys welcome back to physics cube so is video lecture में हम लोग एक बहुत ही ज्यादा important topic start करेंगे chapter 3 का and that topic is this Kirchhoff's law so let's begin with this so बात करते हैं Kirchhoff's law के देखे Kirchhoff's law में actually होता किए इसमें दो बहुत popular laws है पहली होती है आपकी that is first law या फिर current law या फिर आप इसको बोलते हो क्या junction rule by the way laws को समझने से पहले हम यह जान लेते हैं कि Kirchhoff's law को use करने की हमें जुरत क्यों पड़ी मतलब ऐसी क्या मुसीबत आ गई हमारे उपर कि हमें Kirchhoff's को like use करने की जुरत पड़ी लेक्शे मैं आपके सामने simple circuit मैं एक circuit बना रहो लेक्शे और मानले जी एक circuit एक्चुली यह NCRT का question है अगर आप देखेंगे तोड़े कर ऐसे अगर बड़ा है जील होी यह माल लिचे अब आपको यह बोला जाता है कि किर मानलो यहार पर एक जो इससे पहले हमने क्या पढ़ा है इससे वहले हमने क्या पढ़ा है कि भी resistances को series और parallel में connect करते हैं ठीक है हमने grouping of cells पढ़ा है तो हमारे लिए क्या problem होती है और हमारे लिए problem ये होती है ऐसे circuits में जो ठूढ़े complex circuit हो जाते हैं उन circuits में उन fundamental principles को apply करना मतलब उन concepts को apply करना थोड जो भी चीज़े हैं तो वो थोड़ा हमारे लिए डिफिकल काम हो जाता है तो बस उसी काम को इजी बनाने के लिए हम कौनसी लोग यूज करते हैं हम यूज करते हैं किर्चॉप्स लॉग अब यह चाप्टर थ्री में बहुत इंबॉर्डन पोर्शन है आप जानते हैं कि इस टॉपिक से निमेरिकल्स बहुत ज़्यादा चांजिस होते हैं कि बोड में इस टॉपिक से निमेरिकल आए ठीक है तो यह तो बात हुई कि भाई किर्चॉप्स लोग की में जुरत क्यों पड़ी ठीक है यह जैसा आपको होफोली समझ आया होगा यहां पर बढ़ते हैं इस पर देखें जंक्शन किया एक आपने लेक लेक चौराया जैसे आपने सुना होगा वर्ट यहां पर चार रास्ते आकर मिलते हैं आपस में सेम ऐसे ही जंक्शन क्या है पॉइंट है जहां पर जहां पर दो या फिर टू और मोर्दें टू वायर्स एक दूसरे के साथ क्या कर गरती है बिसी कली जंक्शन एक पॉइंट है जहां पर दो या दो से ज्यादा वायर्स एक दूसरे के साथ क्या करती है मीट करती है ठीक है यह होता है जंक्शन फैसरे क्वेजिक्स में नो यह बोलता है यह लॉब ऑलती है कि वही जो एलजेबरिक समयना करेंट का किसी भी किसी भी जंक्शन के रहूंट यार वो एलजेबरिक सम करेंट के करेंट का जो एलजेबरिक समयना जंक्शन के रहूंट यार वो जीरो होता है ठीक है बई देखते है तो लेट से मैंने तीन वायर्स कंसेडर गरी इसमें करेंट जा रहा है आई वन लेट से दूसरे वायर ल इस वीडियो को ना पूरा एंग तक देखना आप लोग क्योंकि इस वीडियो में मैं कुछ ट्रिक्स भी आपको बताऊंगा सर्किट्स को सॉल्व करने के लिए और हम इसके उपर प्रॉब्लम्स भी करेंगे ठीक तो आप प्लीज उसको थोड़ा ध्यान से देखेगा नो का इंट पर दो या दो से जादा वायर्स आकर मीट करी है जी और यहां से दो वायर्स अनिकल रहे है तो यह यह स्टेटमेंट दोलता है कि जो जैब्रिक सम कुतना होगा अगर इस स्टेट मेंट के पॉर्डिंग चलो विखीन आपको यहां 0, algebraic sum मतलब जानते आप summation current का sum 0 that is इसका concluding point क्या निकला conclusion यह निकला इसका कि जितना current junction में enter करेगा उतना ही current junction से बाहर जाएगा यह बोलते हैं अब यहाँ पर मैं tricks में लिखूँ अगर अगर मैं यहाँ पर यह tricks अलग से लिखूँ तो भई पहली trick क्या है कि first trick यह है कि अगर जो current है अगर वो current junction में enter करेगा प्लीज आप इन tricks को लिखेगा ज़रा ध्यान से अगर junction अगर current junction में enter करेगा तो उस current का sign लिया जाएगा positive वही पर अगर current junction को leave करेगा मतलब junction से बाहर निकलेगा तो यार उसका sign लिया जाएगा negative यह I guess आपको बात समझ जाई कि current अगर junction में enter करेगा positive sign है current अगर junction से बाहर निकल रहा है तो उसका sign क्या है negative ठीक है तो अगर आप यहाँ पर यह देखोगे अगर मैं इसको थोड़ा और आगे explain करो further तो आप यह देख पा रहे हो I1, I2, I3 junction में enter कर रहे है तो इन सभी का sign क्या होगा positive और यह total current कितना होगा जो junction में enter कर रहे है total मतलब सम कर देना है सबको I1, I2, I3 with by default sign positive अब इस junction से current बाहर कितना निकल रहे है सिर्फ I4 और I5 तो total कितना current बाहर निकल रहे है I4 और I5 बाहर निकल रहे है but इस I4, I5 का sign क्या आएगा देखिए leave कर रहे है leave कर रहे है तो sign क्या आएगा negative and this is equals to 0 तो यहां से हमने conclusion निकाला कि I1 plus I2 plus I3 किसके क्वाल है भई I4 plus I5 कि यह आपने देखा और यह क्या है आपका अगर आपने देखो यह I1, I2, I3 कि है यह तोटल करेंट जो जंक्शन में एंटर कर रहे है और I4, I5 कि है वो करेंट जो जंक्शन से पहार निकल रहे है hopefully आपको बात समय जाईए that is total current ending the junction is equal to total current limit reduction ना बात करते है इसकी एक और इंपोर्ण पॉइंट की यह exam में MC की उजमें पूछा जा सकता है या इंपोर्ड़न है practical में पूछा जा सकता है बिल्कुर द्रीज ध्यान रुखे का इसको की इस a statement of statement of की यह जो आई यह जो लॉँ है फर्स लोग जो आप कि देखते हूँ यह स्टेटमेंट है किसका इस अ स्टेटमेंट ओफ कंजर्वेशन ओ चार्ज की यह जो आप जानते हैं आपने पढ़ा एलेक्रोष्ट्रेग्स पर देखेंगे बहुत ईजी है वह आप देख रहे हो कर अब से करएंट करने का मतलब क्या हो रहा जो हुँतना चार्ज आपका बार निकल रहा हुआ ओब कि वोफुली आपको यहां पर ख्लेर होगी तो बढ़ते हैं यहां पर सेकेंट लोगी तो बात करते हैं रहाँ हम सेकेंट लोग जो सेकेंट लोग का दूसरा ना मैं वो है लूप रूल या फिर वोल्टीज लॉग ठीक है ओके अब इसके स्टेटमेंट पर तोड़ा गौर कर लूप की वह यह बोलते कि किसी भी घ्लोज लूप के आराउंड खीसी भी नेट वर्ट में ट्लोस लूप के आराउंड जो एलजेबरिक स्म होगा चेंज इन पोटेंशिल का जो एलजेबरिक संवगा किसका चेंज इन के equal summation का मतलब algebraic sum और delta भी मतलब क्या change in potential तो ये law भाई ये बोलती है हमें कि किसी भी close loop के around network में किसी भी electric circuit में किसी भी network में जो change in potential है वो हमेशा उसका change in potential का algebraic sum हमेशा किसके equal होगा answer is 0 के equal होगा यह या फिर इसका मतलब क्या निकलता है और the algebraic sum of EMFs of all the cells in the network that is or submission of all submission of EMFs that is algebraic sum of EMFs of all cells in network is always equal to is always equal to sum of products of the current sum of the products of the current and resistances in the circuit कि भाई circle equal है किसके sum of products के मतलब सम है किसका products का but product किसका है या product है किस-किस का current का और resistance का is equals to summation of IR तो यह बनी आपकी second local statement तो यह था अब आप बात करते हैं जड़ा second local मैं थोड़ा आपको समझा देता हूं यह मैंने एक circuit बनाया बहुत simple circuit बनाया लेटसे मैंने एक यह कोई लेटसे चलो एक cell लगा दी यहां पर यह कोई और यह है माली 9-2 पी-क्यू आर-स दो माली जी मैंने बहुत simple circuit रोग यह एक simple circuit मैंने रोग लिया अब है क्या एक लूप बनाना आपको लूप पता है आपको क्या होता है लूप होता है कोई भी पाडल माली जी आपने और पी से चलनाया उट्रीक किया तो पी से ने गया एयरो इस तरफ पिर आप यूज्ट हो यार यह जो सब blessed बना आए आपकोrator रोड कंव नहीं यार्या विव्क क्यों से बूंद हूं अगर मैं आप आप से पूछो यार यह जो पात बनाए आपका यह जो लूप है आपका यहाँ पर इसमें आपने चलना कहां से स्टार्ट किया था भाई पी पॉइंट से आपने चलना स्टार्ट किया तो अगर मैं आप से यह बोलू यार आप यह बताओ मुझे कि आपने पी पॉइंट से च से कोशन है तो पी पॉइंट पर वापस आकर आपकी पोटेंशल में चेंज कितना होगा आंसर इस जीरो कैसे दिखा देता हूं देखो आप पी से गए क्यों पे क्यों से गए आर्पार से गए एस पे ठीक है तो अब चेंजिन पोटेंशल कैसे निकालते हो अब हमेशा क्या फाइनल माइनस इनिशल तो आपका final point भी क्या है आपका final point भी पी और आपका initial point भी कहा है जहां से आपने चलने स्टार्ट किया पी तो चेंज इन बहुत चीवाद अब जब पोटेंशल जीरो है तो हमने एलेक्ट्रोस्टेटिक्स में चाप्टर टो में यह पढ़ा हुआ है कि वर्ग दन भाई चार्च किसके एको लोगा चेंज इन पोटेंशल जब बाई चेंज इन पोटेंशल जीरो है तो वर्ग दन भी कितना आएगा और जब ब'll कले ब बहुत फब़ला जीरो हं ओएगा तो किसके स्टेट्मेंट हुआ यह तो आप यहां पर बड़ा अरहम से लिक सकते हो क्या कि इट इस स्टेट्मेंट ऑ यह स्टेइटमेंट किसका से कंजर्वेशन ओनट कि ऊपने दार्टर इनरजी गा की वा लूप कैसे लगाना है जन्रेल एक टैंपलेट सर्किट देखेंगे तो अपने निमेरिकल में अप्लाई कर से नहीं है नहीं पर टैंपलेट सब्ड़ेट बना दिया है यहां पर मैं कुछ कंडिशन्स लेक देता हूं क्योंकि यह वेल्यू आपको गिवन होंगी हमेशा इस तरह आपको कुछ गिवन हो सकती है अब यह एक टैंपलेट सर्किट है इसमें हम यह सीखेंगे की लूप कैसे लगाना है एक्वेशन कैसे बनाने किसी भी सर्किट को सॉल्व करने के लिए ठीक है नो मैं यहाँ पर कुछ ट्रिक्स लिखूंगा साइब बाई साइड में प्लीज उनको आप फोलू कीजेगा एंड डान शौर आंव वेरी मुट शौर की आप अराम से इन ट्रिक्स को गर सीख लेंगे तो आप बहुत अराम से बहुत अराम से एक्वेशन सफॉर्म कर सकते हैं किट्स अफ्लॉक की अब हम इन ट्रिक्स की हेल्प से यहाँ पर एक् सर्शट में गोम वंगे जब या उस एक लूप में गोमों गे तो बड़ी एल का जो वह पॉजेतिव टर्मिनाल क्वेरा और पर आ रहा है तो उससल का यह क्या बन जाएगा positive ठीक है मतलब जिस भी सेल का positive terminal second number पर आएगा उस सेल का EMF हमेशा क्या बनेगा मतलब उस सेल की EMF का sign गया होगा हमेशा positive आँ देखे तो यहां पर बड़ी सेल कोन है even और एटू अच्छा एक खास बत और क्या इस circuit में आपको current given है answer is no तो अगर circuit में आपको current given है तो बहुत अच्छी बाते नहीं given है तो हमको current खुझ से mark करना है तो हमने current कैसे mark करते है positive से current निकलता है तो positive से current निकाला है और उतना ही current हमने negative में वापस डाल दिया तो यह हमने current mark कर दिया इसमें मैं जान पूझ के तीन equations बना रहा हूं बट आपको हमेशा equations को कम मदलब currents को current जो है उसको minimum रखना है दिस कम से कम रखना है आपको current को ठीक है नौ बात करते हैं आपने current हमें माक नहीं था तो हमने current निकाला circuit cell से और cell में ही वापस उतना current हमने डाल दिया तो बात करते पहले इस वाले circuit की इस वाले branch की तो यहां पर even बड़ा है E2 से तो मैंने loop लगाया एक लेट से मैंने loop बना दिया यह तो loop बनाने में कोई दिक्वत नहीं आप लूप बना दो अराम से तो मैंने यह loop one mark कर दिया लेक्शे तो मैंने loop बना दिया लेकिल लूप में ना सबसे बड़ा रोल किसका होता है arrow का तो arrow ही बताता है कि आपका positive cell का बड़ा बड़ी cell का positive terminal कौन से नमर पर आ रहा है let's say अगर मैं इसका arrow इस तरफ मारता हूं यह जो मैं यह है आप यह जो मतलब आप loop में इस तरफ घुम्रे ऐसे ऐसे आप इस तरफ घुम्रोड में थे के अगर आप ऐसे गुम्रें लूप में आप आप ऐसे गए ऐसे थोड़ा二 सोच इसस इमाज़流 इन ऑड़ा इगा प्रेगा आपाइस나 सपार प्राइब हूछ कीज़ों से आहरा है तो पॉलिटीव टर्मेनल तो यह होंता बड़ावाला संभली एस नगnahmen कीटेव तो यह पॉजितिव पहले नंबर पार आया है घूमते वे लूप में दूसर नंबर पर आया है आंसर इस पहले नंबर पर आया है तो भाई हमने एरो गलत मार तो हमें एरो मारना पड़ेगा इसके ऑपस्ट डिरेक्शन अब जरा इसको देखेगा अगर मैं एरो मारता हूं लेट से इस तरफ यह वात समझाई अगर मैं इस तरफ मारता हूं तो माल लीजी अब यहां से घुमने स्टर्ट किया आप ने यहां से चले ऐसे चले ऐसे चले ऐसे चले तो पहले नंबर पर कौन आ रहे है नेगेटिव जब पहले पर नेगेटिव है तो दूसरे पर कौन आएगा पका बगका पॉजटिव आएगा ठीक है तो अपलाइं के वी एल मतलब आप किर्ट आफ्स वोल्टेज लॉट अपलाए कर रहे हो किसमें कौन से लूप में लूप वन में ही लूप वन है तो यह बढ़ी देखे इससे ना एक बात और पक्की हो जाती है कि बड़ी सेल का ना बड़ी सेल क अब आपको फोकस करना है से बड़ी सेल पे छोटी पे फोकस नहीं करना चोटी का पॉजटिव सुट जाए हमारे अच्छी बात है नेगेटिव सुट जाए कोई दिक्कत नहीं उसका साइन क्या ले लेना है बस नेगेटिव लेना है तो जब आप ऐसे घुम के आओगे ऐस है तो आपको देखेगा जब आप ऐसे घुम क्या रहा है तो छोटी सेल देटीज एटू के लिए यह पॉजटिव पहले नंबर पर आ रहा है अगर पॉजटिव पहले पर आ रहा है तो एका साइन क्या होगा नेगेटिव तो माइनस एटू इस इकोल्स तो अगली ट्रिक बोलते हैं आपके कि अगर डारेक्शन ओफ करेंट और एरो सेम है तो आई यार का साइन पॉजटिव आएगा आप बहुत इस तरफ है तो आई यार क्या आएगा पहली वाली सेल के लिए आई वन आरवन क्या आएगा पॉजटिव दूसरी के लिए देखें आप जा इस तर हम लूब टू माने गए आप है अपलाइं की वले लूब टू तो मैंने एक फिर से लूप बना दिया इस वाले ब्रांच के लिए इस वाले सर्क्यट के लिए मेंने का लोगना दिया लेकिन लूप मेरा आपको पता चले लिए लूप में सबसे बड़ा रोल किसका है लूप है अब तोड़ा सोची इस बारे में तोड़ा सोची बारे में कि मैंने जो यहां पर एरो ड्रॉक यह है कि वह सही है कि गलत है ये-दु है कि नउ डेख्ते हैं हमने क्या बोला इत्री बड़ी है इस लूप में आ ऐसे कई ऐसे कई तो पहले कौन अया नगड़ेज सब्सक्राइब ने करने लूब Pew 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 dev आरहे दूसे नमबर पर पॉसिटिव रहा और जब भी पॉसिटिव दूसर नमबर भाया गा पॉजटिव टर्बिनल से कि नमर पाया गा सेल के ये मेफ का सइन क्या होगा में शाह प्लशी तो भी यह सुझ मुट ए-3 प्लस ए-2 ना जब आप ऐसे जा रहे तो आप देख रहे करेंट भी सेम डारेक्शन में तो आई 3R3 जब आप ऐसे जा रहे तो आप देख रहे हैं एरो और करेंट भी से तो प्लस आई टू अब एक ट्रिक आप यहां पर देख पाएं तो एक ओर ट्रिक है अगर यह पॉसिटिव तो यह पॉसिटिव यह नेगेटीव यह कितने गरंट हैं तीन एक्विशन तो दो हैं आपके पास वह दिक्कत हो गई है तो तीसरी क्विशन कहां से ली जाए तो ऐसी मुसीबत की घड़ी में आपको किर्चॉफ्स की फॉर्स लॉव लगानी है में इस जंक्शन रूल लगाना है देखिए अगर मैं जंक्शन की बात कौन से रूल लगारे हो आप यहाँ पे अपलाइंग जंक्शन रूल तो अब आप यहां पे जंक्शन रूल लगा रहे हो तो ए हम यह वाला जंक्शन चूज चूज कर लेते हैं यह तो आप देखेंगे तो आई वन जंक्शन की तरह आः Barbara है तो current entering the junction, that is I1 plus I2, is always equal to current leaving the junction, तो junction से कौन सा current बाहर निकल रहा है, answer is I3, तो I3 junction से यहाँ पर बाहर निकल रहा है यह है, हमारी तीन equations बन गई अब इनको आप अराम से solve कर सकते हो, basic math लगा के, बहुत basic math लगा के, ठीक है, नव लास्ट रिक यहाँ पर क्या है, यह जो यहाँ पर लेकि हुए है कि अगर किसी circuit में cell ही नहीं गिवन आपको तो आप loop किसी भी तरफ ड्रॉगर सकते हो, तो हम करेंगे solve ऐसे question जिन में आपको cell ही गिवन नहीं होगी किसी circuit में, तो loop किस तरफ ट्रॉग करना है, so this was kit of slow, hopefully आपको यह topic समझ आया है, आपको अगर यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, शेर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चल्दी से जाकि सब्सक्राइब बटन को दबाईए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, so thank you so much, मिलते हैं जल्दी